Welcome back, मैं वसीम, आप देख रहे हो अपना YouTube channel Technical Wasim. इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि आप अपने covid vaccine certificate में correction kaise kar सकते हो। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाला हूं कि आप अपने name, gender, date of birth में correction kaise kar सकते हो covid vaccine certificate में। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरी एक रिक्वेस्ट रहेगी आपसे कि मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना ताकि और भी वीडियो आप तक पहुंच सके। तो आपको आना होगा अपने मोबाइल फ़ोन के क्रोम ब्राउज़र पे। क्रोम ब्राउज़र पे आने के बाद आपको सर्च करना होगा कोविन। कोविन सर्च करने के बाद आपके सामने पहली जो वेबसाइट आएगी www.cowin.gov.in, इस वेबसाइट को आपको ओपन करना होगा। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो साइट पे आपको दिख रहा है रजिस्टर एंड साइन इन, तो आपको इस पे क्लिक करना होगा। रजिस्टर एंड साइन इन पे क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर करना होगा, जो भी आपका मोबाइल नंबर आपके covid certificate के साथ रजिस्टर हो। मोबाइल नंबर डालने के बाद आपको गेट ओटीपी पे क्लिक करना होगा। गेट ओटीपी पे क्लिक करने के बाद आपके मोबाइल नंबर पे ओटीपी सेंड किया जाएगा। उसके बाद आपको वो ओटीपी यहाँ पे एंटर करना होगा। ओटीपी एंटर करने के बाद आपको वेरीफाई एंड प्रोसीड पे क्लिक करना होगा। वेरीफाई एंड प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद आपके सामने वो सारे मेंबर दिख जाएंगे जो जितने भी आपके मोबाइल नंबर के साथ रजिस्टर होंगे। तो उसके बाद आपको रेज एंड इशू पे क्लिक करना होगा। रेज एंड इशू पे क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत सारे ऑप्शन शो हो जाएंगे। उसके बाद जो पहला ऑप्शन आपको आएगा correction in my certificate regarding name, age, gender and photo ID. तो आप अपने नेम, एज, जेंडर जिसमें भी आपको correction करनी होगी वो correction कर सकते हो। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना होगा correction in my certificate इस पे। तो उसके बाद क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इंस्ट्रक्शन आ रही है। पहली जो इंस्ट्रक्शन है आ रही है कि आप अपने वैक्सीन सर्टिफिकेट में ओनली एक टाइम्स चेंज कर सकते हो और जो ऑल चेंजेस हैं वो परमानेंट रहेंगे। दूसरा जो आपको इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि आप अपने नेम को अगर फेक वैक्सीन सर्टिफिकेट में चेंज करते हो तो वो आपको रिजेक्ट किया जाएगा। जैसे आप चेंज करते हो तो उसके बाद आप अपना जो डॉक्यूमेंट अपलोड करते हो वो गलत होगा तो आपको रिजेक्ट कर दिया जाएगा। उसके बाद आपका जो थर्ड इंस्ट्रक्शन बताया गया है वो ये है कि आप अपने वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट पे जब चेंजेस करते हो तो उसके बाद 48 घंटे के बाद आपकी जो चेंजेस हैं वो हो जाती है। उसके बाद आपको सिलेक्ट करना होगा मेंबर। सिलेक्ट मेंबर, जो जिस भी मेंबर की आपको करेक्शन करनी है वही वाला सिलेक्ट करना होगा। वो सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे जो आपका पुराना नेम होगा वो शो हो गया, तो आप उसको चेंज करना चाहते हो कर सकते हो। तो पहले मैं आपको दिखाता हूँ, नेम चेंज करना हो तो आप कर सकते हो। जैसे यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ तो आपको यहाँ पे बताया गया है कि एंटर करेक्ट नेम, तो आपको उसके बाद अपना जो करेक्ट नेम होगा वो एंटर करना होगा। उसके बाद अगर आपको अपनी ईयर ऑफ बर्थ चेंज करनी हो, गलत हो की हो, तो आप अपनी ईयर ऑफ बर्थ भी चेंज कर सकते हो। उसके बाद आपको थर्ड ऑप्शन जो आ रहा है जेंडर का, अगर आपका जेंडर गलत हो गया तो आप उसमें भी करेक्शन कर सकते हो। तो उसके बाद आपको यहाँ पे अपनी ईयर ऑफ बर्थ में अगर करेक्शन करनी है तो सिंपली आपको अपनी ईयर ऑफ बर्थ यहाँ पे एंटर करनी होगी। ईयर ऑफ बर्थ एंटर करने के बाद आपको अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करना होगा। एक चीज़ यहाँ पे ध्यान देने वाली है, आप अपना डॉक्यूमेंट जैसे इलेक्शन कार्ड है, आधार कार्ड है, जो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना है वो डॉक्यूमेंट आपको अपने मोबाइल फ़ोन में पहले ही फ़ोटो उठा के सेव कर देना है। सेव करने के बाद आपको यहाँ पे अपलोड फाइल पे क्लिक करना होगा। उसके बाद आपको मैं फॉर एग्जांपल के लिए ये दिखा दिखा रहा हूँ आपको, वो वाला डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करना हो, जैसे आप अपना आधार कार्ड या इलेक्शन कार्ड जो भी अपलोड करना चाहते हो कर सकते हो। तो उसके बाद आपको यहाँ पे कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद आपकी जो सारी इन्फॉर्मेशन है वो यहाँ पे शो हो जाएगी और आपने जो डॉक्यूमेंट अपलोड किया है वो यहाँ पे शो हो जाएगा। तो उसके बाद आपको नीचे आना होगा। नीचे आने के बाद आपको सबमिट रिक्वेस्ट पे क्लिक करना होगा। सबमिट रिक्वेस्ट पे क्लिक करने के बाद आपको 48 घंटों का वेट करना होगा। उसके बाद आपकी जो covid vaccine certificate है पे करेक्शन हो जाएगी। तो ये थी मेरी आज की वीडियो। कैसे लगी दोस्तों वीडियो, लाइक शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूले। मिलते हैं एक और वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, अल्लाह हाफिज़, थैंक यू.